नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के सिक्स में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार में शिक्षक बनने का सपना देख रहे हैं उन सभी अभ्यर्थियों के लिए एक और नया फेज जोड़ दिया गया है। ये नया फेज है आपका लाठी चार्ज का। जी हाँ, जब तक आप लाठियाँ नहीं खाएंगे तब तक आपको नौकरियाँ नहीं मिलेगी, और वो भी गारंटेड नहीं है। तो उसी चीज़ की गारंटी लेने गए थे छात्र। जी हाँ, नौकरियों की गारंटी लेने गए थे मंत्री जी के आवास में और उनका घेराव किया। घेराव किया मतलब ऐसा नहीं कि उनके ऊपर पत्थर बरसाए गए, उनके ऊपर गोलियां चलाई गई। ये घेराव सिर्फ बातचीत का था कि वो हमारी बातों को और जो अपनी बातें कह रहे हैं, क्योंकि देखिए बिहार में अभी शिक्षक बहाली की प्रक्रिया को लेकर एसटीटी का जब नोटिफिकेशन जारी किया गया था, उसमें साफ-साफ कहा गया था कि जो भी छात्र, जो भी छात्र यहाँ पे इसका आवेदन करेगा उनका ये सीधा विज्ञप्ति है और सीधा नौकरी मिलेगा। कॉम्पिटिटिव एग्जाम है ये, कोई नियोजन की प्रक्रिया नहीं चलाई जाएगी। तो इस बात पे वो गारंटेड नहीं रहे और वो अपनी बातों से मुकर गए। आयोग भी मुकर गया और यहाँ पे मंत्री जी भी मुकर गए। अब वो बोल रहे हैं कि मात्र ये एसटीटी जो है सिर्फ और सिर्फ आपका एक पात्रता है जो कि आपने पास किया है, और इसके लिए एक नियोजन की इकाई होगी, फिर मेधा सूची बनाया जाएगा, मेधा सूची जारी किया जाएगा। तो फिर बैठिए आप लोग, जैसे कि पुरानी वैकेंसीज के साथ किया जा रहा था, पाँच साल, छः साल, सात साल, ग्यारह साल, ऐसे ही आपको भी बैठाया जाएगा। तो जिन लोगों ने अभी एसटीईटी के नाम पे अपने घर में शादियों की तारीखें रख दी थी या दहेज वगैरह कुछ बातें कर ली थी या फिर नौकरियों की चर्चा के आड़ में यहाँ पे वो अपनी शादियाँ कर लिए थे, तो थोड़ा सावधान रहिएगा आप लोग, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के साथ भी ये ऐसा हो सकता है, ठीक है, ऐसा हो सकता है, मैं बोल रहा हूँ साफ साफ। वैसे तो हाई कोर्ट ने यहाँ पे आदेश दिया है कि छः महीने के भीतर इनकी सारी जानकारियाँ निकाली जाए और सब कुछ अपडेट किया जाए, लेकिन टीचर बनने का सपना देख रहे हैं शिक्षा मंत्री जी ने उनको कहा है कि सरकारी आवास का घेराव करने जा रहे थे एसटीटी सफल अभ्यर्थी, पुलिस ने जमकर लाठियां बरसाई हैं और दो दर्जन से भी ज़्यादा अभ्यर्थी अभी देखिए यहाँ पे घायल पड़े हुए हैं। यहाँ तक कि महिलाएं अभ्यर्थी भी थी, उनके ऊपर भी लाठियां बरसाई गई हैं। लाठीचार्ज के करीब दो दर्जन महिला और पुरुष अभ्यर्थी घायल हैं। इसी बीच में शिक्षा मंत्री ने कहा कि एसटीटी 2019 के उत्तीर्ण अभ्यर्थी को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जो अभ्यर्थी उत्तीर्ण और मेधा सूची में हैं उनकी स्थिति पूर्ववत बरकरार है, उन्हें कोई मेधा सूची में बाहर नहीं कर सकता है। यह पात्रता परीक्षा की मेधा सूची है और नियुक्ति की मेधा सूची नहीं है। तो साफ-साफ उन्होंने एक बार फिर से कह दिया है कि मैं यहाँ पर इसको मेधा सूची नहीं मानता हूँ कि आपका यहाँ फाइनल रिजल्ट हो गया है, आपका नौकरी हो जाएगा। आपको नियोजन की इकाइयों से गुजरना पड़ेगा और हो सके तो फिर से लाठियाँ खाना पड़ेगा, क्योंकि ये आपका सिलसिला बिहार के सिर्फ एसटीटी यानी कि शिक्षा विभाग से ही नहीं चल रहा है, हर एक आयोग का जो अभ्यर्थी है, अगर आप जाते हैं वहाँ पे आवेदन करने के बाद उसके प्रोटेस्ट में या फिर उसकी बातें करने सरकार से, तो आपके ऊपर ये नीति अपनाई जाएगी। और दोस्तों यहाँ पे आ, मंत्री जी का क्या कहना है और आगे तो आप लोगों को मैं कल से ही अपडेट कर रहा हूँ, लेकिन आपको बता दें कुछ कल की घटनाएँ। देखिए देखिए आरोप लगाया गया है यहाँ पर कि दोबारा जारी लिस्ट में बड़ा खेल हुआ है और जांच कराया सरकार इस पर। इनकी मांग थी इन छात्रों की। टीईटी पास जो छात्र हैं यहाँ पे बता दें आपको कि जो टीईटी पास अभ्यर्थी हैं, संघ के प्रदेश संयोजक अमित विक्रम ने कहा है कि एसटीईटी का रिजल्ट 12 मार्च 2021 को जारी किया गया दोस्तों, जिसमें कि चौबीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे छात्रों को 12 विषयों में सफल घोषित किया गया। तीन विषयों का परिणाम घोषित नहीं किया गया। बाद में 21 जून 2021 को 15 विषयों का परिणाम घोषित किया जाता है। उसमें चौबीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे के सफल घोषित अभ्यर्थियों को 21 जून के परिणाम वाली लिस्ट में 12 मार्च वाली लिस्ट से बहुत सारे अभ्यर्थियों को बाहर कर दिया जाता है। आखिर यह ऐसा क्यों किया गया? दूसरी लिस्ट जो बनी थी उसमें अनियमितता बरता बरती गई। इसका बड़ा खेल क्या हुआ है, सरकार इसकी जांच कराए और यहाँ पे उसके बारे में अपडेट दें। इनकी मांगे थी यहाँ पर। 16 अभ्यर्थी पर यहाँ पे नामजद है अभी भी, 250 अज्ञात पर केस है यहाँ पर अभी भी। सचिवालय थानेदार सीपी गुप्ता जी ने बताया है यहाँ पर कि इस मामले में 16 अभ्यर्थियों को नामजद किया गया है, जबकि 250 अभी अज्ञात पे हैं जिनके ऊपर केस चल रहा है। लाठीचार्ज होने के बाद भगदड़ में सड़क के किनारे लगी कई बाइकें, स्कूटी क्षतिग्रस्त हुई है, सरकार का कहना है सर। दूसरी ओर अभ्यर्थी के संघ का कहना है कि अगर सरकार सभी सफल अभ्यर्थियों को नौकरी गारंटी नहीं देती है तो पूरे बिहार में आंदोलन होगा। 12 मार्च को रिजल्ट घोषित हुआ तो इस समय शिक्षा मंत्री ने खुद कहा था कि एसटीईटी पास सभी अभ्यर्थियों को नौकरी पक्की है, लेकिन अब वो अपनी बातों से पीछे हट रहे हैं, मुकर रहे हैं। तो यहाँ पर नियोजित जो भी शिक्षकों की बातें की जा रही है कि नियोजन होगा इनका, इसके ऊपर ये बवाल खड़ा हुआ है। और क्योंकि ये सरकार अपनी बातों पे रह नहीं रही है ना, तो इसको लेकर यहाँ पे ये गारंटी मांगने गए थे छात्र कि ये आप गारंटी दीजिए, क्योंकि आप अपनी बातों पे रह नहीं रहे। कभी बोलते हैं कि ये सीधी विज्ञप्ति है, आपका सीधा नियुक्ति होगा, कभी आप बोलते हैं कि इसका नियोजन होगा, और अब यहाँ पे बोल रहे हैं कि ये जो आपका रिजल्ट आया है एस का, वो सिर्फ और सिर्फ एक पात्रता है और उसके बाद आपका नियोजन इकाई होगा। तो इसको लेकर ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और ये सिर्फ ना तो बिहार के शिक्षा विभाग को लेकर हो रही है, हर एक विभाग में ये चर्चा होती है जहाँ पे लाठी चार्ज वाले शेड्यूल से आपको गुजरना पड़ेगा। तो नौकरी पानी है बिहार में तो लाठी खाना पड़ेगा आपको।
तो एक खबर आ रही है बिहार बीपीएससी को लेकर, चूँकि देखिए अभी आपको बता दें कि पैंसठवीं संयुक्त परीक्षा को लेकर प्रतियोगिता परीक्षा का रिजल्ट बुधवार को जारी हो सकता है। यानी कि दोस्तों आज आपको इंतज़ार करना होगा शाम तक का। 434 पदों की बहाली के लिए प्रारंभिक परीक्षा 6522 अभ्यर्थियों को सफल किया गया था। बीपीएससी की परीक्षा नियंत्रक अमरिंदर कुमार ने कहा है कि बुधवार को रिजल्ट जारी किया जाएगा, यानी कि आज शाम तक आपके रिजल्ट आपके हाथ में हो सकता है। ये यहाँ पे अपडेट दिया जा रहा है दोस्तों बीपीएससी पैंसठवीं मुख्य परीक्षा को लेकर। तो देखिए अभी आयोग जो है, बीपीएससी का आयोग जो है यहाँ पे लगा हुआ है कि सारी वैकेंसीज के अपडेट भी दिए जाएं, क्योंकि अभी सिक्सटी सिक्स बीपीएससी जो मेंस का एग्ज़ाम है उसका भी यहाँ पे डेट निर्धारित नहीं किया गया है और सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी परीक्षा को लेकर नोटिफिकेशन आने वाला है, जिसके ऊपर एक न्यूज़ नोटिफिकेशन भी मैंने दिया था कि इसमें अभी बहाली का जो पूरा सीट का जो पूरा कलेक्शन है वो आयोग के पास नहीं पहुंचा है। तो ये अभी इसमें अवधारणाएं लगाई जा रही हैं और इस बार तो सिक्सटी सेवन बीपीएससी में ऐसा भी मानना है लोगों का कि यहाँ पे एसडीएम के पोस्ट काफ़ी ज़्यादा होने वाले हैं, डीएसपी के पोस्ट ज़्यादा होने वाले हैं। तो आप लोग अपनी तैयारी में लगे रहिए, बाकी नोटिफिकेशन का थोड़ा इंतज़ार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी को बता दें कि कुछ दिन पहले ही ये नोटिफिकेशन जारी किया गया था, लॉकडाउन से पहले ही, कि जो पैंसठवीं बीपीएससी का मुख्य परीक्षा का लिखित तिथि दिया गया था वो पच्चीस ग्यारह से लेकर छब्बीस ग्यारह और अट्ठाईस ग्यारह के मध्य में रखा गया था, संभावित तिथि जो दी गई थी। और उसके बाद यहाँ पे इसका रिजल्ट देना था दोस्तों, एग्जाम होने के बाद इसका रिजल्ट भी देना था, लेकिन अभी तक यहाँ पे कोई अपडेट नहीं था। लेकिन आज के इस न्यूज़पेपर के माध्यम से बताया जा रहा है कि इनका रिजल्ट घोषित किया जा सकता है। वहीं पर दोस्तों आगे हम बात कर लें सिक्सटी सिक्स बीपीएससी की, तो इनके लिए भी सत्रह मई जो है विस्तारित किया गया है तिथि। यहाँ पर शाम को पाँच बजे तक का जो छात्र अभी तक मेंस के लिए फॉर्म नहीं भरे थे वो भर लिए होंगे और आशा करते हैं कि इनका भी एग्जाम डेट घोषित किया जाएगा। क्योंकि आपको पता है कि देखिए बिहार में अभी लॉकडाउन था, सारे स्कूल कॉलेजेस बंद थे और एक न्यूज़ के माध्यम से मैंने आपको बताया भी था कि ये सारे स्कूल कॉलेजेस जो हैं वो पाँच जुलाई के बाद ओपन हो सकते हैं। तो जैसे ही इसके बारे में सारा अपडेट होगा, जैसे कि अनलॉक किया जाएगा, अनलॉक जो फोर लागू किया जाएगा और उसमें स्कूल कॉलेजेस और सारी चीज़ जब ओपन होंगी तो इनको सेंटर मिल पाएगा और सेंटर मिल पाएगा तो इनके एग्जामिनेशंस कराए जाएंगे। और जैसे ही इसके एग्जामिनेशंस ख़त्म होंगे 66 मेंस को लेकर, तो आपका नोटिफिकेशन 67 का तैयार रहेगा और वो नोटिफिकेशन आप लोगों के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी प्रकाशित किया जाएगा। तो विचलित ना हो, ज़्यादा हतोत्साहित ना हो, क्योंकि आप ज़्यादा हतोत्साहित होते हैं तो आपके ऊपर लाठियाँ पड़ती हैं। देख लिया आप लोगों ने सरकार की नीतियों को और सरकार की नौकरी देने की तरीकों को। तो जिस सरकार को चुनकर लाए थे हम लोग, फिर से विश्वास लेकर आए थे कि वो सरकार हमारे लिए नौकरी देगी, वो सरकार अभी भी बिहार एसएससी जैसे एग्ज़ाम को रोके पड़ी हुई है। उसके टाइपिंग टेस्ट को लेकर, उसके फिजिकल टेस्ट को लेकर अभी भी यहाँ पे रिजल्ट घोषित नहीं किया जा रहा है। बिहार एसएससी की बात करें तो बिहार में एक और वैकेंसी निकाली गई थी।
सत्रह सौ सड़सठ पदों की अमीन की भर्ती को लेकर, उसके बारे में भी सरकार चुप्पी साधे हुए कोई अपडेट नहीं दे रही है। बिहार में पटना हाईकोर्ट की वैकेंसी आने वाली थी, उसके ऊपर भी सरकार कुछ नहीं बोल रही है और ना ही बोलेगी। आयोग क्यों बोलेगी? अब आप, आप पूछने जाएंगे कब एग्जाम होगा तो खाइए लाठी, फिर लाठी खाने के बाद ही आपके ऊपर जवाब दिया जाएगा। तो ये सारे जो हैं चीज़ें हो रही हैं हमारे बिहार में नौकरियों को लेकर। तो अगर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो सिर्फ और सिर्फ आप छात्रों के लिए बना रहा हूँ, ताकि आप सभी को पता लग सके कि बिहार में चल क्या रहा है। अब यहाँ पे बहुत सारे छात्र पूछेंगे कि बिहार दरोगा का क्या हाल है सर, उसका एग्ज़ाम कब होगा, क्योंकि बहुत सारे न्यूज़ चैनल पे या फिर यूट्यूब चैनल पे बताया जा रहा है कि जुलाई में ही परीक्षा हो जाएगा, अगस्त में ही हो जाएगा। तो मैं आप सभी को एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि आज होगा एग्ज़ाम तो आपको आज एग्ज़ाम देना पड़ेगा। सरकार अगर चाहेगी कि आज एग्ज़ाम ले ले तो आज आप, आपको देना पड़ेगा। फिर उसके बाद प्रोटेस्ट मत करने जाइएगा, नहीं तो लाठी खाना पड़ेगा। जुलाई में नहीं हो सकता है, क्योंकि देखिए पाँच जुलाई छः जुलाई को ही आपको स्कूल ओपन करने की बातें की जा रही हैं और पूरे जब राज्य भर में एक साथ स्कूल ओपन होगा तो उसको सैनिटाइजेशन करने की बात होगी पहले तो, फिर उसके बाद बात होगी कि जो कक्षाएं ओपन हो रही हैं उन कक्षाओं को किस सिलसिलेवार या सूचीबद्ध से खोला जाए, कोविड गाइडलाइंस को भी फॉलो करना है स्कूल्स को, तो उन सभी चीज़ों को भी देखा जाएगा। तो ये पंद्रह जुलाई सोलह जुलाई तक तो संभवतः नहीं लग रहा है कि जुलाई में आपका परीक्षा होगा बिहार दरोगा का। नोटिफिकेशन आ सकता है कि हाँ इसका एग्ज़ाम डेट दिया जा सकता है नोटिफिकेशन के जरिए कि इस दिन एग्ज़ाम हो सकता है। तो अगस्त मान के चलिएगा, मोस्ट प्रॉब्ली अगस्त का लास्ट वीक या सेकेंड लास्ट वीक में संभावनाएं बताई जा रही है पंद्रह अगस्त के बाद जिसकी डेट आपके आ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर बिहार दरोगा की बात कर ले तो मेरे ख्याल से सितंबर का महीना भी टच कर सकता है आप लोग का। तो समय आप लोग के पास सिर्फ और सिर्फ मान के चलिएगा एक महीना है सिर्फ जुलाई का पढ़ने के लिए। अगर आपने इस महीने में अपनी तैयारी को और मजबूत नहीं किया तो शायद कहीं ना कहीं आप फिर पीछे रह जाएंगे चौबीस सौ छियालीस पदों के जैसा ही। तो मैं उन सभी छात्रों के साथ आज भी खड़ा हूँ। हमारे चैनल YT Education पे आप लोग जाकर भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन यहाँ से मिलता रहे और अपनी तैयारी में आप लगे रहें। दोस्तों यहाँ पे रोज़ सुबह छः बजे करंट अफेयर क्लास और शाम को आठ बजे बिहार दरोगा स्पेशल क्लास भी आपको दिए जा रहे हैं। साथ ही साथ कुछ स्पेशल क्लासेस जैसे कि साइंस की दी जा रही है, स्पीडी साइंस का अपडेट किया जा रहा है यहाँ से। तो ये तीन क्लासेस यहाँ से अपडेट की जा रही है। आप हमारे चैनल के साथ साथ एप्लीकेशन पे भी जुड़ सकते हैं। एप्लीकेशन पे आप लोगों की परीक्षा की तैयारी कराई जा रही है, उन सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए आप वहाँ भी जुड़ सकते हैं, बिहार फायरमैन और बिहार दरोगा की परीक्षा की तैयारी के लिए। तो अभी इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा बेल आइकन दबा के, अन्यथा कोई भी नोटिफिकेशन आप तक नहीं जा पाएगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा। डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए बेल्ट्रॉन ने अपना खाता खोल दिया है, राजस्व विभाग में भर्ती निकली है। तो आप सभी को पता है कि बेल्ट्रॉन एक थर्ड पार्टी कंपनी है, तो ये अपना जो एम्प्लॉय है वहाँ पे आप भेजेगा, तो जिसके लिए पाँच सौ चौंतीस अभ्यर्थियों की यहाँ पे अपडेट दिए गए हैं ज्वाइनिंग को लेकर। तो इस वीडियो को भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। धन्यवाद।